कि करल लो इसा होई एक कि कूए मैं असी रादेना है मैं लोग्ति पाल्ला काम विजर साम वह है लुज कर देंड़े लेकिन साड़ा जेन उप्ते सी लेकन उसी हाय जो ठाल काने है मैं हैसी मेरे केर दिरांड वे इसारता तर रिकसे जार आड़ आड़ा आड़ बख्रण असारत ने कालो मैं कालो इसारता वागर कर दो कर दो किकिला पाँटशी सब्सक्राजबर कर दो कर लो है दो की जाकर आड़ जो आपने भी मुलाहिदा फर्माया है वो था पांच पांच हजारते की बारगेनिक तो बारहल सौदा मुकमल हो गया एक निसान मुको थी उसका रिवियू भी नी किया और अला का शुकर दो अपने घर को जा रही है और मेकैनिक का सीन यह है अगर आपनों को याद हो कल मेकैनिक का रहा है के बैट 13 है एक मिने यहां पर बरी हैवी बारिश चल रही है अगर आप लोग देख सकते हैं पूरा जेल लोल भीगा हुए है अगर गर्मियों का मौसम होते है तो यहां पर जितने भी जारी साफ करने वाले बारिश होते हैं वो यहां पर नहारे होते मगर क्योंके थोड़ी सी ठांड आ चुकी है तो लोग अभी इतने आज ज्यादा नहीं नहारे अच्छा दी तो मैं आपको बता रहा था कि कल मेकानिक के साफ फून ते मेनी बात दो रही थी कल का अपिसोड अगर आप लोग ने देखा हो तो मैं कह रहा था कि कोई बैट ते रहा है फिस्टे टायरों का कुछ कोई मसला है बैट में बैट खोलना परेगा खरादिय के पा आज सुबा मेरे मेकानिका मुझे फून आया है और मुझे कहता है कि मैंने गारी चला के देखी बैरिंग का ही मसला है तो यह वही जमाना है यह वही बात होगी कि 21 सदी चल रही है आप डॉक्टर की हर बात के उपर जी सर जी सर नहीं कहते आप अपनी थोरी सी जादा जिद इनों को लगड़ा सा बेट का मसला है तो मैंने का भाई बेट को हाथ लगाने से पहले पहले ट्राइ कर ली मुझे लगता है बेरिंग का मसला है क्यूंकि मेरी और एक और भाई की राई थी कि बेरिंग का मसला है तो असल चीज तो चला कर बदा चलती है तो सीन के उची है क कॉस्टिंग बता रहा आपको बेरिंगी कॉस्टिंग आई है जी एठाइंसर रुपे का बेरिंग है दोसर रुपे अखरादी लेगा उसको प्रेस करने के लिए और पांच रुपे असलीम मेकैनिक भाई लेंगे बेरिंग को चेंज करने के लिए तो तोटल धाई दार का खच्चा आ रहा है अस कंपेर टू बेड़ बेड़ होना था एक्सपेंसिफ चेंज अभी बारिश हो रही है मेरी ख्वाइश ती कि मैं जाता चेक करता वो मेकैनिक साब जब चेंज कर रहे होते हैं तो इसकी वीडियो बनाता जो पराड़ो थी जो फेस अपलिफ्ट ओर इसकी वीडियो बनाता बारहाल अभी के लिए तो इतना ही अभी जो हैं दो बजने वाले हैं आज चौथा दिन है जुम्मेरात का दिन है आज थर्स्टे का पीर की कहानी शुरू इए वैगनार की तो इंशाला आपको अपने साब लेके चलते हैं आज दिलि दी लेकर लेकर अदर लेकर अपने का जाएं प्लू रहे हैं जी पूरा प्लू प्लू यू प्लू यू यू जी तो बा कोई बारे एक बज़े डील हुई थी निसान मौकों की पेमिंट अभी सबा छे बज़े आई है आज बारिश की जैसे मेरी वैगनास टिंग रे भी काफी लेट आई है थोड़ा कर जल्दी आती तो शायद रामल भाई इसकी सफाई सुसाई शुरू कर रहते है और अभी भी बारिश हो रही है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं गारीय जो है वो गिली है पेंट उसने अच्छा किया है पैसे उसको दे दी है हमने ठीके अब फिलहाल कर खीन कोछ है, मैं आप आपनों को समझाता हूँ फिलहाल कर खीन कोछ है, कि जो मेकनिक है, उसने बेरिंग चेंज करती है, पच्छेसर और अपर मेकनिका खर्चे आया है जेंटर ने जो है वो पैनल गला हुआ था जैसे कि आप लो दिखाया था वो और अंदर से दर्वारा जब मैंने खोला था तो वो भी कुछ आपको शायद दर्वारे के अंदर वाला हिसा भी गला हुआ था वो अगले पिछले बंपर उसे सेट कर दी है तो उसने लिया तकरीबद दो हरार आच्छा रुपए इसमें जो है पीन से रुपए जो है वो उसने मुरम्मत करने कर दिया था बंपर वाले को जो अगला खटा नहीं हुआ था जो एपिसोड जिनने में वन देखे हैं को याद होगा और पेंटर ने मुझसे लिया है अल्ला भला करे मुझे याद निया रहा है 7,000 रुपए पेंटर ने लिये उसने एक बंपर पेंट क हुआ है 7,000 प्लस 28,000 प्लस 25,000 अच्छा अब एक सीन ये है कि याद आओ कि ये टायर की जो हब है वो टेरी है उपर से टायर अंदर है नीचे से बाहर है और अगर आप इस टायर को मैं आगे नहीं जा सकता आगे बारिश हो रही है ये टायर उपर से हलका सा लेक्ट की करने में गारी ओके है अब सीन ये है कि हमने भी ना कॉस्ट एफेक्टिव चीज़ें देखनी होती है हम जितना गारी पर खर्चा करेंगे उस ना एंड यूजर के लिए चीज़ एक्सपेंसिव होगी ठीक है तो हमने मश्वरा किया है चीज़ चलने चलाने में ओके है बेर है क्योंकि गारी जो है वो सही चल रही है और गारी के चलने चलाने में इशू कोई नहीं है तो अल्डो हब में 19-20 का इशू है मगर अगर मैं उसको छेजता हूं तो मेरा कुछ 6-7 हदार पया लग सकता है और डोंट केट मी वांग ये 6-7 हदार पया कर मैं लगा देता हूं तो अल्टिमेटली एंड यूजर पर ही बर्डन आएगा तो ये मैं नहीं लगा रहा है एक तो ये बात दूसरा जो अगर आप ये देख सकते हैं इसको पर इस टिकल लगे हुए मलक ब्रोस और ये पंजाब कार AC का नीचे लगा हुए जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ठी लगाता है तो प्लीज टेए टून आप लोगों को बहुत कुछ सीथने को मिलेगा बात चोटी सी होगी मगर आपको समझ आएगी कि चीज जब इसको तयार करते हैं तो कैसी पैचीदियों में जाना परता है सीन कुछ जिन्दी के में यू है कि जब कस्टमर आता है वो उसी की देशी आंटी की तरह होता है जो अपने बचे या बची के लिए रिष्टा धून जरी होती है फर चीजश फिक निकल आती है तो उसको बाद में ख्याला आता है जिन्याना ह। बहुति ही जो लोंक ऑछास होता है जो लरकी जो हो है इन्यागोता है तो बहुते होती है हम okay कर सकते हैं तो इस गारी में एक दो चीज़ें ऐसी हैं जो पूरी तयार होने के बाद भी okay नहीं होंगी और वो इंशालला हमने अपना टाच उसको देंगे तो please stay tuned with me आप से मुलाकात होगी इंशालला वेगनार के अगले एपिसोड के साथ इंशालला अब तक ख्यार लगें आला हाफेज